नेक्स्ट वीडियो के लिए लाइक टारगेट हंड्रेड है। जैसे ही इस वीडियो पर हंड्रेड लाइक्स का टारगेट कंप्लीट हो जाएगा, आप लोगों को नेक्स्ट एपिसोड मिल जाएगा। धन्यवाद।
लिटिल स्टार, अभय ने जैसे ही ये कहा, डॉक्टर और विश दोनों की निगाहें एक साथ दरवाजे पर जाती है, जहाँ पर अभय हताशा भरे चेहरे के साथ नजर आ रहा था। उसका पूरा चेहरा पसीने से भीग गया था और वो जिस तरीके से सांस ले रहा था, साफ मालूम पड़ रहा था कि वो कितना भागते हुए यहाँ पर आया है। उसकी निगाहें पूरे कमरे में सिर्फ अपनी लिटिल स्टार को ढूंढ रही थी और जब उसने उसे बिस्तर पर लेटा हुआ बेहोश हालत में देखा तो उसके हाथ कांप गए थे। विश भी अभय को यहाँ देखकर हैरान हो गई थी और अभय के पीछे पुरोहित को देखकर वो हैरानी से उसकी तरफ देखती है तो पुरोहित अपने कंधे उचका देता है। विश अब तक जितने तनाव में और टेंशन में थी, अभय को देखकर वो इस बात से इनकार नहीं कर सकती थी। उसे अंदर ही अंदर एक हिम्मत से मिल रही थी। अभय को देखकर वो थोड़ा सा राहत महसूस कर रही थी। न जाने क्यों अब तक वो खुद को अकेला और हारा हुआ महसूस कर रही थी, पर जैसे ही उसने अभय को देखा, ऐसा लग रहा था जैसे कि वो अकेली नहीं है। अभय दौड़ता हुआ वार्ड के अंदर दाखिल होता है और सीधे ट्विंकल के पास आ जाता है। वो धीरे से ट्विंकल के पास रखे स्टूल पर बैठ जाता है और उसके सर को सहलाने लगता है। ट्विंकल की आंखें अभी भी बंद थी और चेहरे से पीलापन हट नहीं रहा था। उसने ट्विंकल के उस नाजुक से हाथों को देखा जिसमें उसने बड़े शौक से अपनी घड़ी पहनाई थी, लेकिन अब उस हाथ में इंजेक्शन की नीडल लगी हुई है और एक पाइपलाइन ऊपर सलाइन की बोतल को कनेक्ट कर रही है। अभय ने धीरे से उसकी उंगलियों को अपनी उंगलियों से छुए उसके पूरे बदन में एक कट दौड़ पड़ता है और वो जल्दी से ट्विंकल की उंगलियों से अपने हाथ हटा लेता है। वो हैरानी से ट्विंकल को देखने लगता है। उसके चेहरे पर गुस्सा आ गया था। वो फिर से एक बार ड्रैगन के अवतार में आ गया था। अभय जल्दी से खड़ा होता है और विश की तरफ देखता है। वो विश को देखते हुए कहता है, अब कैसी तबीयत है इसकी? पता नहीं क्यों लेकिन विश का मन अभय से ट्विंकल की हालत बताने को कर रहा था। उसने बिना किसी झूठ के वो कह दिया जो डॉक्टर ने उसे कहा था। वो अभय को देखते हुए कहती है, डॉक्टर का कहना है कि फिलहाल वो ठीक है। फिलहाल ठीक है कहने का क्या मतलब है तुम्हारा कि फिलहाल ठीक है? अभय गुस्से में विश से ये पूछता है और उसके बाद उसने डॉक्टर को देखते हुए कहा, क्या बात है डॉक्टर, साफ साफ बताओ। लिटिल स्टार की तबीयत अचानक कैसे बिगड़ गई है? किस तरीके का इलाज कर रहे हो तुम, जो एक छोटी सी बच्ची को ठीक नहीं कर पा रहे हो? डॉक्टर ने अपनी आखिरी सांस रोकते हुए जोर से सांस ली। जब से अभय वार्ड रूम में दाखिल हुआ था तब से ही डॉक्टर खुद की आखिरी सांसें गिन रहा था, क्योंकि एक गलती और डॉक्टर को खुद डॉक्टर की जरूरत पड़ती। उसका यहाँ होना ही डॉक्टर को तनाव में मैं डाल चुका था। मिस्टर कोटियान, मैं अपनी तरफ से पूरी कोशिश कर रहा हूँ, लेकिन लिटिल स्टार के इलाज में लेकिन शब्द का इस्तेमाल नहीं होना चाहिए डॉक्टर। अभय ने साफ तौर पर धमकी देते हुए डॉक्टर की बात बीच में काटी और उसे चेतावनी देते हुए कहा। और उसके बाद अभय ट्विंकल को देखकर उसके सिर पर अपना हाथ रखते हुए कहता है, क्योंकि मेरी लिटिल स्टार की जिंदगी ऐसी नहीं है जो तुम जैसे डॉक्टर उसके साथ खिलवाड़ कर सको। मैं आपकी बात समझ रहा हूँ मिस्टर कोटियान, लेकिन आप भी समझने की कोशिश कीजिए। बच्ची की हालत बहुत ज़्यादा गंभीर है। वैसे तो वो ठीक लग रही है, लेकिन उसका जो इलाज चल रहा है ये उसके साइड इफ़ेक्ट्स है। उसी की वजह से इसके स्क्रीन पर रैशेज आ जाते हैं और ये सोते सोते बेहोश हो जाती है। डॉक्टर ने अपनी बात सामने रखते हुए कहा तो अभय गुस्से में उसे घूर कर देखता है और कहता है तो किस काम की है तुम्हारी डिग्री? और किस काम की है ये मेडिकल साइंस? ऐसा क्या इलाज कर रहे हो जो इस साइड इफ़ेक्ट हो रहे हैं? उद्धरण चिन्ह, अभय ने एकदम गुस्से में भड़क कर डॉक्टर से सवाल किया तो डॉक्टर अपनी जगह पर ही काम जाता है। वो जल्दी से अपना सिर हाँ में हिलाते हुए कहता है, हम अपनी तरफ़ से पूरी कोशिश कर रहे हैं। कोशिश नहीं डॉक्टर, मुझे रिज़ल्ट चाहिए और रिज़ल्ट पॉजिटिव ही चाहिए। अभय एक और धमकी डॉक्टर को दे देता है, जो उसे ये बता रहा था कि अभय के लिए ट्विंकल कितनी खास है। हम इसे घर कब ले जा सकते हैं? अभय ने ट्विंकल को देखते हुए डॉक्टर से सवाल किया तो डॉक्टर अपने कोर्ट को और कस के पकड़ते हुए कहता है, मैंने इंजेक्शन दे दिया है। अगले एक घंटे में इसे होश आ जाएगा। उसके बाद आप लोग इसे घर ले जा सकते हैं। एक्सक्यूज़ मी, मुझे और पेशेंट को भी देखने जाना है। खुद की जान की सलामती चाहते हुए डॉक्टर वहाँ से अगले ही पल निकल जाता है। कमरे में अब सिर्फ़ अभय और विश ही थे। विश धीरे से चलकर ट्विंकल के पास जाती है और उसके बिस्तर के बगल में बैठ जाती है। ट्विंकल के जिस हाथों में सिरिंज लगी हुई थी, वो उसे धीरे से अपने हाथों में लेती है। विश का पूरा चेहरा दर्द से भरा हुआ था और हताशा निराशा उसे घेरे हुए थे। उसकी आँखों से आँसू बहने लगे थे, क्यों ज़िंदगी उसे इतना दर्द दे रही है? और उसे दर्द दे भी रही है तो वो उसे बर्दाश्त भी तो कर रही है। उसके हिस्से का दर्द उसकी छोटी सी बच्ची को क्यों दे रही है ये ज़िंदगी? इस मासूम सी बच्ची ने किसी का क्या बिगाड़ा है? उसकी निर्दोष बच्ची को इतना कष्ट सहना पड़ रहा है। ये सब सोचते सोचते विश की आँखों से आँसू और तेज बह रहे थे। वो चाहकर भी इसे रोक नहीं पा रही थी और उसके रोने की आवाज़ उसके मुँह से भी निकल रही थी। वो बड़ी मुश्किल से खुद को काबू करने की कोशिश कर रही थी, पर ट्विंकल के सामने एक माँ के जज्बात हार रहे थे। वो ठीक हो जाएगी। अचानक से विश के कंधे पर हाथ आता है और इस आवाज़ के साथ विश हताशा भरे चेहरे के साथ पलटकर देखती है। अभय उसके ठीक पीछे खड़ा था और उसी का हाथ विश के कंधे पर था। न जाने क्यों, उसे अभय की उन गहरी निगाहों में विश्वास नज़र आया था। अभय धीरे से उसके कंधे से हाथ हटाता है और ट्विंकल के दूसरी तरफ़ चला जाता है। विश की आँखों से धीरे धीरे आँसू बहाना कम हो गए थे, पर उसके चेहरे पर हताशा अभी भी थी। वो ट्विंकल को शून्य भाव से देखे जा रही थी। अभय ट्विंकल के दूसरी साइड रखे कुर्सी पर बैठ जाता है और वो दोनों सिर्फ़ ट्विंकल को देखते रहते हैं। वार्ड के बाहर पुरोहित जब अपने बॉस को ऐसे देखता है तो हैरान हो जाता है। ड्रैगन कभी किसी के लिए इंतज़ार नहीं करता है और उसे कभी किसी की फ़िक्र नहीं रही है। लेकिन ट्विंकल के लिए उसकी फ़िक्र देखकर इस समय पुरोहित को ऐसा लग रहा था कि हॉस्पिटल के किसी वार्ड में अपना ही इलाज करवा ले। शायद वो कुछ गलत देख रहा है। उसकी आँखों में कोई प्रॉब्लम होगी। ड्रैगन एक बच्ची के सिरहाने बैठा हुआ है और उस बच्ची के लिए उसके चेहरे पर फ़िक्र साफ़ नज़र आ रही है। डॉक्टर ने ठीक ही कहा था। एक घंटे बाद दवाइयाँ का असर खत्म हो जाता है और ट्विंकल को होश आ जाता है।
जैसे ही उसे होश आता है, वो सबसे पहले विश से लिपट जाती है। अपनी बेटी को सीने से लगाकर विश का मन भर गया था। वो इस वक्त कुछ नहीं सोचना चाहती थी और ना ही उसे किसी बात की परवाह थी। ट्विंकल के चेहरे पर मुस्कान देखकर अभय के चेहरे पर भी मुस्कान आ गई थी और उसे ठीक देखकर अभय को भी बहुत सुकून मिल रहा था। हॉस्पिटल की सारी फॉर्मेलिटी पुरोहित कर रहा था और डॉक्टर ने ट्विंकल को डिस्चार्ज भी कर दिया था। अभय ने विश को देखते हुए कहा, पुरोहित यहाँ पर सब कुछ हैंडल कर लेगा। चलो मैं तुम दोनों को घर छोड़ देता हूँ। विश ने इस बात पर कोई रिएक्शन नहीं दिया। वो इस समय इतनी परेशान थी कि वो कुछ सोच ही नहीं पा रही थी। और अभय इस वक्त ट्विंकल और विश को अकेला छोड़ना नहीं चाहता था। उसने एक नज़र पुरोहित को देखा तो वो घबराते हुए जल्दी से हाँ में सिर हिलाता है। अभय विश और ट्विंकल को लेकर हॉस्पिटल से बाहर निकल जाता है और पार्किंग में पहुंचता है, जहां पर पहले से ही उसकी गाड़ी ड्राइवर के साथ मौजूद थी। लिफ्ट से बाहर निकलने के साथ ही अभय ने अपने हाथ का कुछ इशारा किया, जिसे देखकर ड्राइवर जल्दी से वहां से खिसक लेता है। जब वो लोग गाड़ी के पास पहुंचते हैं, तब भी विश के चेहरे पर निराशा थी और अभय भी उदास था। डॉक्टर ने जो ट्विंकल के लिए बताया था, उसे सोचकर उसका परेशान होना स्वाभाविक था। अभय ने ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा खोला और विश पीछे वाले सीट का दरवाज़ा खोलना ही वाली थी कि ट्विंकल उसे रोकते हुए कहती है, मम्मा हम पीछे नहीं बैठेंगे, हमें आगे वाली सीट पर बैठना चाहिए। रिची रिच अंकल के साथ। वो हमारे ड्राइवर थोड़ी ना है। विश अचानक से होश में आती है और ट्विंकल को देखने लगती है। उसे एहसास होता है कि अभय ड्राइविंग सीट का दरवाज़ा पकड़े हुए खड़ा है और विश ने अभी बैक सीट का दरवाज़ा खोला ही था। विश को होश आता है कि वो अभय की पिछली सीट पर बैठने जा रही थी, जबकि अभय ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ है। उसने जल्दी से बैक सीट का दरवाज़ा लगाया और पैसेंजर सीट का दरवाज़ा खोल लिया। अभय ड्राइविंग सीट पर बैठा हुआ था और उसके साथ वाली सीट पर विश बैठी हुई थी। विश के गोद में ट्विंकल थी। अभय ने चाबी को की हॉल में डालते हुए कहा, सीट बेल्ट लगाओ। विश ने जल्दी से ट्विंकल को ठीक से अपनी गोद में बिठाया और सीट बेल्ट लगा लिया। अभय ने गाड़ी स्टार्ट की और थोड़ी ही देर में उनकी गाड़ी हॉस्पिटल एरिया से बाहर निकालकर हाईवे पर चल रही थी। लेकिन जब विश ने सड़क की तरफ देखा तो वो हैरान रह गई। ये रास्ता उसके घर की तरफ नहीं जा रहा था। उसने हैरानी से अभय से पूछा, आप हमें कहाँ लेकर जा रहे हैं? अभय ने उसके सवालों का कोई जवाब नहीं दिया, लेकिन ये जानने की एक्साइटमेंट तो ट्विंकल में भी थी। वो भी हैरानी से अभय से कहने लगी, रिची रिच अंकल, क्या आप हमें अपने घर लेकर जा रहे हैं? ट्विंकल की बात पर विश एकदम से हैरान हो जाती है और उसकी आंखें खुल जाती है। उसका मुंह खुला का खुला रह गया था। वो अभय को हैरानी से देख रही थी, लेकिन अभय ने मुस्कुराते हुए ट्विंकल को देखा और हाँ में सर हिलाया। मिस्टर कोटियान, आप ऐसा? विश इससे पहले अपने शब्द पूरे कर पाती। अभय ने विश को देखते हुए कहा, मिस विशाखा, आज रात तुम और लिटिल स्टार मेरे पेंट हाउस में रुकोगे। विश के शब्द अपने मुंह पर ही रह गए थे, लेकिन वो अभय की शब्दों का विरोध नहीं कर सकी। उसने धीरे से अपना चेहरा दूसरी तरफ कर लिया और इसी के साथ अभय को सिग्नल मिल गया था कि विश की सहमति है। विश के पास इसके अलावा और कोई ऑप्शन भी नहीं था। वो अभय का विरोध करके इस समय कोई सीन क्रिएट नहीं करना चाहती थी और एक मायने में वो उसका विरोध करना भी नहीं चाहती थी।
पहली बार उसे पेंट हाउस जाने में डर नहीं लग रहा था। जैसे ही उनकी गाड़ी पेंट हाउस के अंदर दाखिल होती है, एक सिक्योरिटी जाकर गाड़ी का दरवाज़ा खोलता है। अभय और विश गाड़ी से बाहर निकलते हैं। उस पेंट हाउस को देखकर ट्विंकल की आंखें एकदम से बड़ी हो जाती है और जैसे ही वो लोग पेंट हाउस के अंदर दाखिल होते हैं, अभय देख सकता था कि ट्विंकल उस घर को देखकर कितना एक्साइटेड हो रही है। विश ट्विंकल को अपनी गोद में लेकर घर के अंदर इंटर होती है, लेकिन ट्विंकल विश की गोद से निकलने के लिए कितना स्ट्रगल कर रही थी। हॉल में लाकर विश ने धीरे से ट्विंकल को नीचे जमीन पर खड़ा कर दिया, लेकिन ट्विंकल खुशी और उत्साहित होते हुए उस पूरे पेंट हाउस को देख रही थी। अभय विश के पास आकर खड़ा हो गया और वो भी ट्विंकल को देखने लगा। ट्विंकल के चेहरे पर एक मुस्कान थी और वो चमकती हुई आंखों से हर जगह को देख रही थी। क्या आपको ये पसंद आया लिटिल स्टार? अभय ने मुस्कुराते हुए ट्विंकल से सवाल किया। तो ट्विंकल जल्दी से अभय की तरफ देखती है और खुशी से अपना चेहरा दो तीन बार हमें हिलाती है। रिची रिच अंकल, आपका घर तो बहुत अच्छा है, बिल्कुल रिची रिच की तरह। ट्विंकल एकदम उछलते हुए और अपनी खुशी जाहिर करते हुए कहती है। उसके चेहरे पर यह खुशी देखकर अभय मुस्कुरा उठता है और उसने ट्विंकल से कहा, अगर ऐसा है तो फिर अपने रिच रिच अंकल का पूरा घर देखना चाहोगी। अभय की बात सुनकर ट्विंकल की खुशी दुगनी हो गई और उसने जल्दी से अपने छोटे से हाथों को अभय की तरफ फैला दिया, जो ये सिग्नल था कि वो चाहती है अभय उसे अपनी गोद में उठा ले। अभय की मुस्कान और निखर जाती है। वो आगे बढ़ता है और ट्विंकल को अपनी गोद में उठा लेता है, लेकिन तभी उसकी नज़र विश पर जाती है, जो हैरानी से उन दोनों को ही देख रही थी। अभय ने विश से कहा, जाओ जाकर फ्रेश हो जाओ, अब जाकर फ्रेश हो जाओ। अभय ने विश की तरफ देखते हुए कहा। तो विश एकदम से हैरान हो जाती है, लेकिन उसे थकान भी महसूस हो रही थी। पूरे दिन उसके साथ जो कुछ भी हुआ उसकी वजह से वो काफ़ी ज़्यादा थकी हुई भी लग रही थी। अभय ने ट्विंकल को अपनी गोद में संभालते हुए बिना उसकी ओर देखे कहा, आज रात तुम मेरे कपड़े पहन सकती हो। विश एकदम हैरानी से अभय को देखते रह जाती है, क्योंकि उसके पास सच में कपड़े नहीं थे। इट्स ओके, ये ठीक है, मैं इनसे काम चला लूंगी, विश ने अभय के ऑफर को ठुकराते हुए कहा। हालांकि वो खुद भी समझ सकती थी कि इन कपड़ों में सोना कितना अनकंफर्टेबल है। उसकी बातों से अभय को बिल्कुल भी हैरानी नहीं हुई। अब तो उसे आदत हो गई थी। विश अलग अलग तरीके से उसकी बातों का विरोध करती रहती थी। वो तेज कदमों से आगे बढ़ता है और विश के करीब आ जाता है। विश कुछ सोच पाती उससे पहले ही उसने अपने एक हाथ से ट्विंकल को संभाला और दूसरे हाथ से विश की कलाई को पकड़ लिया। विश एकदम से चौंक जाती है, पर वो ट्विंकल के सामने कोई तमाशा नहीं करना चाहती थी। अभय उसका हाथ पकड़ते हुए उसे कमरे की तरफ ले जाता है। क्लोजेट में पहुंचकर उसने विश का हाथ छोड़ दिया और ट्विंकल को गोद से नीचे उतार दिया। वो अपने कोट के बटन खोलते हुए ट्विंकल की ओर देखकर उससे कहता है, लिटिल स्टार, अपनी मम्मा के लिए एक ड्रेस पसंद करो। मम्मा के लिए न्यू ड्रेस है। ट्विंकल एक्साइटेड होते हुए कहती है और उस क्लोजेट को देखने लगती है।
उस बच्ची की बात सुनकर अभय हंस देता है। अभय की लाइफ में कभी भी ऐसा कोई एक्सपीरियंस नहीं आया जब वो किसी इतनी प्यारी और मासूम बच्ची को देख रहा था। उसने अपना सिर हाँ में हिलाते हुए ट्विंकल की ओर देखते हुए कहा, हाँ तुम्हारी मम्मा के लिए नई ड्रेस है। ट्विंकल खुशी से उस पूरी एक क्लोजेट को देखती है और फिर उसमें से एक ब्लैक कलर की शर्ट अपनी मम्मा के लिए सिलेक्ट करती है। वो उसकी तरफ इशारा करती है तो अभय उस हैंगर को नीचे उतारता है। वो ट्विंकल के बालों को बिगाड़ते हुए मुस्कुराते हुए कहता है, बिल्कुल अपने जैसी प्यारी सी ड्रेस पसंद की है आपने अपनी मामा के लिए। अभय के मुंह से तारीफ सुनकर ट्विंकल का चेहरा शर्म से लाल हो जाता है और वो मुस्कुराते हुए अभय के गले लग जाती है। अभय ने उसकी पीठ थपथपाई और फिर खड़ा होकर वो विश की तरफ बढ़ता है। उसने विश के तरफ उस शर्ट को बढ़ाते हुए उसकी ओर देखा और कहा, इसे पहन लो। विश इसका विरोध करना चाहती थी, वो मना करना चाहती थी, वो इस शर्ट को नहीं लेना चाहती थी। उसने जो कपड़े पहने हुए थे वो उसी में कंफर्टेबल थी। हालांकि सोने के लिए वो थोड़े से अनकंफर्टेबल थे, लेकिन फिर भी वो एडजस्ट कर लेती, लेकिन पता नहीं क्यों वो कुछ बोल नहीं पाई। उसकी जुबान अपनी जगह पर ही रुक गई और वो हैरानी से अभय को देखते देखते उस शर्ट को पकड़ लेती है। उन दोनों को वापस रूम में लाकर वो ट्विंकल को सोफे पर बैठाता है और अपना फ़ोन निकालते हुए उसकी ओर देखकर कहता है, तो लिटिल स्टार को क्या खाना पसंद है? जल्दी बताओ, मैं अभी ऑर्डर कर देता हूँ। ट्विंकल की आंखें एकदम से बड़ी हो गई और वो अपनी मम्मा को देखने लगी। जब उसने ऐसा करता हुआ पाया तो अभय भी विश को देखने लगता है, जैसे कि ट्विंकल के इशारे का मतलब समझने की कोशिश कर रहा है। अभय को अपनी तरफ देखता पाकर विश ने उसकी ओर देखकर कहा, मैं इसके लिए खाना घर पर ही बनाती हूँ, इसकी हेल्थ के लिए बाहर का खाना अच्छा नहीं है, इसलिए मैं इसके लिए डिनर घर पर ही बनाती हूँ। तो तुम अभी इसके लिए खाना बनाना चाहती हो? अभय ने उसे सीधे तरीके से सवाल किया तो विश एकदम से चौंक जाती है। आखिर ये कैसा बचकाना सवाल है? जाहिर सी बात है, वो अपनी बेटी के लिए खुद ही खाना बनाना चाहती है, तभी तो उसे कह रही है कि ट्विंकल का खाना वही बनाती है, वरना उसे कोई शौक थोड़ी ना है अभय के लिए बिरयानी बनाने का। विश धीरे से अपना सिर हाँ में हिलाती है तो अभय सोच में पड़ जाता है। वो भी सोचते हुए उसकी ओर देखकर कहता है, ठीक है, लेकिन तुम इसके लिए बनाओगी क्या? अभय के सवाल ने तो विश को भी सोचने पर मजबूर कर दिया था। ये बहुत गंभीर विषय था कि वो बनाएगी क्या। अभय के किचन में तो कुछ भी नहीं है, हालांकि उसका किचन साफ सुथरा है, लेकिन वहां पर बनाने के लिए एक भी सामान नहीं है। ऐसे में तो उसके साफ सुथरा किचन का होने का मतलब ये है कि वो इतना साफ है कि उसमें पकाने के लिए ही कुछ नहीं है। विश ने सोचते हुए अभय की ओर देखा और उससे कहा, मुझे कुछ ग्रोसरी का सामान और वेजिटेबल्स चाहिए, क्योंकि आपके किचन में तो कुछ भी नहीं है जिससे मैं ट्विंकल के लिए खाना बना सकूं। अभय ने विश के ताने को महसूस कर लिया था और उसकी एक आईब्रो उठ गई थी। वो एक हाथ से ट्विंकल के हाथों को पकड़ता है और अपनी तीखी निगाहों से विश की ओर देखकर कहता है, तुम्हें जो भी सामान चाहिए दस मिनट में आ जाएगा। और इतना बोलकर वो ट्विंकल को कमरे से लेकर चला जाता है।
विश हैरानी से कमरे में खड़ी थी और उसके हाथों में वो शर्ट थी। वो बस अभय को जाता हुआ ही देखते रह जाती है। अभय ट्विंकल को पूरा पेंट हाउस दिखाता है और उसके बाद उसे लेकर सोफे पर बैठ जाता है। वो एक पेन और पेपर उठाता है और उस पेन से पेपर पर कुछ शब्द लिखता है। अभय की हैंडराइटिंग बहुत ज़्यादा प्रैक्टिकल थी। वो सिंपल नाम को भी इतने ज़्यादा स्टाइल तरीके से लिखता था कि सामने वाले की हालत ख़राब हो जाती थी उसे पढ़ने में। डॉक्टर भी कई बार अभय की हैंडराइटिंग देखकर हैरान हो गए थे। इतनी खतरनाक हैंडराइटिंग तो उनकी भी नहीं है। उसने जर्मनी स्टाइल में इंग्लिश में कुछ लिखा और उसे ट्विंकल की तरफ बढ़ाते हुए उसे देखकर कहा, चलो लिटिल स्टार, अब मुझे पढ़कर बताओ ये क्या लिखा है। दो मिनट तक तो ट्विंकल को लगा शायद अभय ने कोई फूल का डिज़ाइन बनाया है, लेकिन जब उसने ध्यान से देखा तो ये कोई डिज़ाइन नहीं था, बल्कि अभय ने सच में पेपर पर कुछ लिखा था। वो पेपर को उठाती है और अपने चेहरे के पास लाती है। उसे गौर से देखने के बाद वो उस पेपर वापस टेबल पर रख देती है और मुस्कुराते हुए अभय से कहती है, रिची रिच अंकल, आपने पेपर पर जिराफ लिखा है। ट्विंकल के मुंह से ये सुनकर अभय के चेहरे पर मुस्कान आ गई। उसने ट्विंकल के माथे पर हाथ रखा और उसे प्राउड फील करते हुए उसने उसकी ओर देखकर कहा, बिल्कुल सही, ये जिराफ लिखा हुआ है। लगता है आप बहुत अच्छे से पढ़ाई करती। हाँ, क्योंकि मुझे मेरी मम्मी पढ़ाती है। ट्विंकल ने खुश होते हुए अपनी मम्मा की तारीफ की और उसने अभय को बताया कि ट्विंकल को पढ़ाने में विश का हाथ है। उसकी बात सुनकर अभय मुस्कुराते हुए ट्विंकल को देखता है और फिर मन ही मन विश की तारीफ करता है। वो अपनी बेटी की अच्छी परवरिश कर रही है। उसके बाद अभय ने एक और बार पेपर पर लिखा, लेकिन इस बार और थोड़ा सा क्रिटिकल करते हुए उसने और ज़्यादा घुमा दिया। उसे लगा शायद ट्विंकल इसे नहीं पढ़ पाएगी और उसने उस पेपर को ट्विंकल की तरफ बढ़ाते हुए एक बार फिर से कहा, अगर तुमने इसे पढ़ लिया तो तुम्हारा चॉकलेट पक्का। ट्विंकल ने फिर से उस पेपर की तरह देखा और उस शब्द को देखकर अपनी आंखें दो तीन बार झपकी। ये तो सच में बहुत मुश्किल था। उसे समझ में नहीं आ रहा था अभय लिखना क्या चाहता है। उसने फिर से पेपर उठाया और उसे देखने लगी। दो शब्द पढ़ने के बाद उसे बाकी के सारे शब्द समझ में आ गए। वो मुस्कुराते हुए पेपर को रखती है और उसे पर उंगली रखते हुए कहती है, A B H A Y. Richie Rich uncle, आपने अभय लिखा है। ट्विंकल के मुंह से अपना नाम सुनकर अभय के चेहरे पर एक चमक आ गई है और उसका चेहरा खुशी से झूम उठता है। ये नाम उसने कई बार सुना हुआ है, ये उसका अपना नाम है, लेकिन आज उसे पहली बार अपना नाम बड़ा प्यारा लग रहा है कि वो चाहता है कि ट्विंकल उसके नाम को बार बार बोलती रहे। उसने धीरे से ट्विंकल के गालों पर हाथ रखते हुए कहा, एक बार फिर से कहो क्या लिखा है। अभय। ट्विंकल मुस्कुराते हुए उसकी ओर देखकर कहती है, ट्विंकल गलत बात है, मैंने आपको बताया है ना कि बड़ों का नाम नहीं लेना चाहिए, तो फिर आप ऐसा क्यों कर रही है? कमरे के दरवाजे से विश की आवाज़ आती है और उसकी आवाज़ सुनकर अभय और ट्विंकल एक साथ उस तरफ देखने लगते हैं। जैसे ही अभय ने विश को देखा, उसकी नज़रें विश पर जमसी गई थी। उसकी ब्लैक शर्ट में विश एकदम कयामत लग रही थी। वो शर्ट विश के हिसाब से थोड़ी बड़ी थी, लेकिन फिर भी उसने उस शर्ट को जिस तरीके से फोल्ड करके पहना हुआ था, उसमें वो काफ़ी ज़्यादा क्यूट लग रही थी। ऐसा लग रहा था उसने एक मिडी नाइटी पहनी हुई है। अभय की वो शर्ट बाजू से बड़ी थी, जिसे विश ने फोल्ड करके अपनी कोनी तक मोड़ रखा था और ऊपर से लेकर नीचे तक वो शर्ट उसके थाई को कवर कर रही थी।
विश की लंबी टांगे उसमें से नजर आ रही थी। उसके शर्ट के सारे बटन लगे हुए थे, बस कॉलर का बटन छोड़कर। विश ने अभय की शर्ट को एक नाइट सूट की तरह पहन रखा था। वो जल्दी से चलते हुए टेबल के पास आती है और ट्विंकल को देखते हुए कहते हैं, ट्विंकल गलत बात है, मैंने आपसे कहा है ना कि आप बड़ों का नाम नहीं लेंगे, तो फिर आप ऐसा क्यों कर रही है? चलिए सॉरी कहिए अंकल से। मम्मा मैं तो बस कोशिश कर रही थी। ट्विंकल ने मासूमियत से विश की ओर देखकर कहा। तो विश ट्विंकल को देखकर कहती है, नहीं बेटा ये गलत बात है, आप बड़ों का नाम नहीं ले सकते हैं। और उसके बाद उसने अभय की तरह देखते हुए कहा, छोटे बच्चों को ये सब चीज़ नहीं सिखानी चाहिए, वो जो सीखेंगे वही करेंगे। अभय बस विश को देखता रह जाता है और उसने विश से कहा, इसमें इतना हाइपर होने की कोई ज़रूरत नहीं है मिस विशाखा, मैं बस उसे पढ़ा रहा था और उसने वो बहुत अच्छे से पढ़ा भी और उससे बोला भी है। विश की नज़र जब उस पेपर पर पड़ती है तो वो एकदम से हैरानी हो जाती है। ट्विंकल ने उस पेपर अपने हाथ में लेते हुए अपनी मम्मा को दिखाते हुए कहा, देखो मम्मा मैंने इसे पढ़ा है, ये अभय लिखा है। विश ने हैरानी से कहा, क्या तुमने सच में से पढ़ लिया है? विश के कहने पर ट्विंकल मुस्कुराते हुए हाँ में अपना सिर हिलाती है। विश का चेहरा खुशी से भर जाता है और वो झुककर अपनी बेटी के गालों को चूमते हुए कहती है, वेरी गुड मेरा बच्चा। विश के चेहरे पर यह मुस्कान देखकर अभय हैरान हो गया था। उसने पहली बार विश को इस तरीके से खुलकर और ईमानदारी से मुस्कुराते हुए देखा था। उसे नहीं पता कि विश मुस्कुरा क्यों रही है, लेकिन फिर भी उसके चेहरे पर वो मुस्कान देखकर न जाने क्यों अभय के चेहरे पर भी हल्की मुस्कान आ जाती है। विश ने ट्विंकल के पूरे गालों को चूमते हुए उससे कहा, तुम आज तक मेरा नाम नहीं पढ़ पाई, तुमने आज तक अपनी जिया मासी का नाम नहीं पढ़ा, लेकिन आज तुमने अपनी लाइफ का पहला नाम उच्चारण किया है, मुझे बहुत खुशी है। उसकी बात सुनकर अभय चौंक जाता है, मतलब कि ट्विंकल ने पहली बार किसी का नाम पढ़ा है और उसे उच्चारण किया है। वो ये सुनकर हैरानी से ट्विंकल को देखने लगता है। वो पहला इंसान है जिसका नाम ट्विंकल ने उच्चारण किया है और विश इसी बात से खुश हो रही है। अभय को न जाने क्यों इसमें खुशी नजर आई जब उसने महसूस किया कि ट्विंकल ने उसका नाम लिया है और विश छोटी चीज़ों में खुशियां ढूंढ लेती है। उसके पूरे चेहरे को चूमने के बाद विश हैरानी से उसकी आंखों को देखती है। उसकी आंखों में एक अजीब सी चमक थी। ये चमक उसे कभी नजर नहीं आई। ऐसा लग रहा था जैसे कि उसकी आंखें एक नई दिशा की तरफ जा रही है। वो कभी भी इतनी उत्साहित होकर कुछ नहीं करती थी, लेकिन आज उसके चेहरे पर ये जो मुस्कुराती हुई चमक है, ये देखकर विश भी हैरान हो जाती है। उसे खुशी थी कि उसने अपने जीवन का पहला नाम पढ़ना सीखा है। उसे फर्क नहीं पड़ता था कि ये नाम उसने अभय का लिया है, पर उसने कम से कम कोशिश तो की थी, वरना कभी भी पेपर पर लिखे हुए नाम वो पढ़ नहीं पाती थी। विश और जिया ने बहुत कोशिश की उसे पेपर पर नाम लिखकर पढ़ने के लिए, लेकिन वो हमेशा नाकामयाब रही। पर आज अभय के साथ ये करता देख उसे एक अलग सी खुशी महसूस हो रही थी। उसे लग रहा था कि उसकी बेटी ने कोई बड़ा काम किया है। पर वहीं दूसरी तरफ वो ट्विंकल की आंखों में इस चमक को लेकर भी परेशान थी, जो ये एहसास करवा रहा था कि ट्विंकल की जिंदगी में उसके साथ साथ किसी और की अहमियत भी है।